एक नया वीडियो में दोस्तों आप सबका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग जो volt amp वाला digital display meter होता है उसको कैसे कनेक्शन करना होता है एंड कैसे यूज़ करना होता है उसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। अभी दोस्तों ये वाला जो Display meter होता है इस पे देखिए, इस पे वोल्ट एंड एम्प्स दोनों ही रहता है आपका। इसका जो लिमिट होता है मैक्सिमम तो वो होता है 100 वोल्ट का एंड 10 एम्पियर का, ठीक है। इधर पे देखिए क्लिप भी है किसी पे अटैच करने के लिए। ये देखिए इससे एक, एक ये वाला वायर दिया रहता है, ये होता है आपका एम्पियर मेजर करने वाला वायर जो इस साइड में ऐसे लग जाता है, ठीक है, ऐसे करके। और ये वाला आपका वोल्टेज मेजर करने के लिए एंड इस meter को power देने के लिए, ठीक है, जो इस साइड, इस साइड में ऐसे लग जाएगा, ठीक है। ये होता है आपका पूरा meter का। अभी देखिए इस meter का एक्चुअल रेंज है आपका 0 से 100 वोल्ट का, ठीक है। मगर अगर आप इसको एक 100 वोल्ट तक यूज़ करना चाहते हो तो इसको आपको सेपरेट power देना होगा, ठीक है। अगर आप इसको लाइक मैक्सिमम 30 वोल्ट तक यूज़ करना चाहते हो तो डायरेक्ट जो लाइन है उससे ही आप power दे सकते हो। मैं आगे जाके आपको पूरा बोलता हूँ डिटेल्स में कि कैसे इसको कनेक्शन करना होता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एंड दोस्तों चैनल को अगर इस वीडियो को पसंद आए, चैनल को पसंद आए तो इसे लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को दोस्तों, ठीक है। जल्द से जल्द 25,000 कर दो मेरी, तो हम लोग एक बड़ा सा गिव अवे का ऑर्गेनाइज भी करेंगे इस चैनल पे, ठीक है। अभी लाइक 24,000 सब्सक्राइबर है तो 1,000 की बस दूरी है हम लोगों में, तो वो हो जाएगा तो 25,000 सब्सक्राइबर मेरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इधर पे देखिए दोस्तों मैंने इसके साथ ये जो volt amp का meter है इसको कनेक्ट कर दिया अभी, ठीक है। अभी दोस्तों इसका जो रेड एंड ब्लैक वायर है ये है इस meter को power देने के लिए। ये देखिए इस पे रेड को लगा है, इस पे ब्लैक को लगा है। ये एक 12 वोल्ट का लेड एसिड वाला बैटरी है, ठीक है। अभी देखिए मैंने जस्ट meter को power दिया है, कोई भी अभी इसमें रीडिंग नहीं है। देखिए वोल्टेज जीरो से होकर है, एम्पेयर भी जीरो, ठीक है। एंड अगर मैं इस येलो है इसका वोल्टेज का रीडिंग वाला था, इसको भी इस पे लगा दूँ बैटरी के पॉजिटिव में, तब ये शो करेगा बैटरी का वोल्टेज जो अभी एकदम 12.9 के अप्रॉक्स है, ठीक है। अगर ये वाला वोल्टेज आपका मैक्सिमम 30 वोल्ट हुआ तो आप डायरेक्ट लाइन से, मतलब डायरेक्ट बैटरी से, एडेप्टर से इसको power एंड वोल्टेज मेजर दोनों ही कर सकते हो। अगर आपका ये वाला लाइन जो मतलब वोल्टेज है वो अगर 30 से ज़्यादा हुआ, 30 एंड 100 के बीच में, तब आपको इसको power सप्लाई अलग से देना पड़ेगा एंड वोल्टेज रीडिंग अलग से करना पड़ेगा, ठीक है। मैं वन बाई वन आपको दिखाता हूँ। पहले तो डायरेक्ट अगर आप लाइक इस बैटरी का वोल्टेज मेजर करना चाहते हो तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये येलो एंड रेड वायर को एक साथ में मिक्स कर देना होगा, ठीक है। ये कंडीशन है आपका अगर वोल्टेज 24 वोल्ट के अंदर हुआ इसको ऐसे एंड इसको ऐसे, बस आपका वोल्टेज इधर पे आ जाएगा 12.9, ठीक है। रेड एंड येलो वायर को पॉजिटिव में बैटरी का या एडाप्टर का, एंड ब्लैक वायर को नेगेटिव में, ठीक है। इसमें आपका वोल्टेज आएगा। अभी देखिए समटाइम वोल्टेज थोड़ा सा ज़्यादा या कम रहता है, उसके लिए इधर पे देखिए दो छोटा छोटा पोटेंशियोमीटर ऐड दिया हुआ है, मैं दिखाता हूँ आपको जूम करके थोड़ा। ये देखिए ये वाला एंड ये वाला, इसको रोटेट करेंगे तो वो वाला वैल्यू आपका अप या डाउन करेगा एंड उससे आप एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। जैसे इसको स्क्रू ड्राइवर से रोटेट करके वो वाला वैल्यू को एडजस्ट किया जा सकता है। तो अभी देखिए अभी हम लोग क्या करेंगे कि इस meter से करंट को मेजर करेंगे। करंट मेजर करने के लिए एक चीज देखिए, ये वाला जो नॉब होता है ये हम लोग डाल देंगे इसमें, ठीक है। अभी इसका जैसा वोल्टेज का कनेक्शन रहा ये वाला एंड ये वाला सेम रहेगा। ये वाला एक motor है, इसका हम लोग करंट मेजर करेंगे। कैसे करना होता है मैं बोल देता हूँ। मैंने एक क्रोकोडाइल क्लिप लिया है पूरा, देखिए लंबा वाला है क्रोकोडाइल क्लिप का कनेक्शन ऐसे, ठीक है। इसका जो पॉजिटिव है वो हम लोग इस पॉजिटिव में डाल देंगे, ठीक है। मतलब आउटपुट का जो पॉजिटिव है वो ये सेम पॉजिटिव लाइन में डाल देंगे हम लोग, ठीक है। और इस meter का जो नेगेटिव हुआ एंड इस करंट वायर का जो नेगेटिव है, मतलब ये दोनों जो ब्लैक वायर है इसको एक साथ कनेक्ट करेंगे, ठीक है। अभी देखिए इसका जो ये वाला जो टर्मिनल हुआ ये जाएगा बैटरी के नेगेटिव पे एंड ये वाला जो हम लोगों ने किया पॉजिटिव एंड इसका ये जाएगा इसमें, ठीक है। इसको मैंने कनेक्ट कर दिया ऐसे। तो अभी फिर क्या बचता है, इसका ये ब्लैक वाला कार्ड मतलब कॉर्ड मतलब क्रोकोडाइल क्लिप का वो जाएगा इसके ये करंट का जो रेड वायर होता है उसमें, ठीक है। meter में देखिए अभी 12.9 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। अभी हम लोग इसको कनेक्ट कर देते हैं motor को पहले। ये देखिए करंट शो कर रहा है 0.33, 0.34। कनेक्शन का एक बार दूसरे बार बोल देता हूँ आपको। ये देखिए ये जो छोटा है इससे जो येलो एंड रेड होता है ये दोनों एक साथ में कनेक्ट करेंगे एंड जो क्रोकोडाइल क्लिप मैंने लगाया उसका जो पॉजिटिव रेड है उसको भी एक साथ, मतलब तीनों तार एक साथ में बैटरी या एडाप्टर जो हो उसके पॉजिटिव में जाएगा, ठीक है। बैटरी के नेगेटिव में क्या जाएगा, इसका करंट का जो ब्लैक वाला वायर है वो जाएगा एंड आपका ये वाला जो आ, मतलब वोल्टेज सेंसर वोल्टेज में जो जा रहा है ब्लैक वाला वो जाएगा, मतलब दोनों तार आपका बैटरी के नेगेटिव में जाएगा, ठीक है। अभी बचता है बस एक वायर करंट से जो आता है उसमें आपका एक क्रोकोडाइल क्लिप का जो पॉजिटिव जो आ, ये वाला है मतलब जो ब्लैक वाला वो जाएगा इधर पे, ठीक है। मतलब क्रोकोडाइल का नेगेटिव वाला जो है वो इस रेड वायर में चला जाएगा करंट के रेड वायर में। बस हो गया कनेक्शन आपका। ये ब्लैक एंड ये रेड दोनों क्रोकोडाइल की motor पे लगा दो, आपका इधर पे वोल्टेज एंड करंट दोनों ही शो करेगा।
ठीक है। लाइक अभी देखिए 12.7 वोल्ट ले रहा है एंड 0.33 एम्प्स करंट ले रहा है, ठीक है। ये सब कुछ याद रखना, मैं दिखा रहा हूँ अप टू 30 वोल्ट के लिए। अभी 30 वोल्ट से ज़्यादा कैसे करेंगे वो मैं अभी दिखाता हूँ आपको। तो अभी देखिए दोस्तों, सपोज आप इस meter से एक छोटा सा बैटरी जो 1.5 वोल्ट का बैटरी होता है उसका वोल्टेज मेजर करना चाहते हो, ठीक है। इधर पे देखिए आपने पॉजिटिव एंड नेगेटिव को एक साथ में इसके पॉजिटिव में डाला एंड नेगेटिव को इसमें डाला, मगर ये कुछ रीडिंग शो नहीं करेगा क्योंकि इसके power के लिए मतलब इसको चलने के लिए मिनिमम 3 वोल्ट टू 4 वोल्ट चाहिए। तो इस वोल्टेज का बैटरी आप कैसे इस meter से मेज़र करेंगे, पहली बात ये है। और इस meter में मैक्सिमम मतलब इनपुट power, इसको power देने के लिए, इसको ऑन करने के लिए मैक्सिमम 30 वोल्ट तक रहता है। तो अगर आपके पास जो सप्लाई उसका 40 या 50 वोल्ट हुआ या ऐसा कुछ मेजर करना जहाँ 56 वोल्ट 60 वोल्ट लगता है लेकिन आपका ई साइकिल का बैटरी वगैरह में इसमें, तो वो कैसे मेज़र करेंगे। इन दोनों चीज़ों को मेज़र करने के लिए आपको इसको अलग से power देना पड़ेगा। लाइक देखिए एक 9 वोल्ट का बैटरी, इस बैटरी से कैसे करेंगे मैं बोल देता हूँ। एक छोटा सा वायर मैंने इस नेगेटिव वायर से कनेक्ट किया ऐसे, ठीक है। अभी आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए पॉजिटिव वाला इधर पे लगा है, रेड वाला इस बैटरी के पॉजिटिव में एंड नेगेटिव में ये लगाया, ठीक है। आपका देखिए बैटरी का भी रीडिंग मतलब इसका रीडिंग आ रहा है 0 0, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, ये जो सिंगल सेल है येलो वाला इसका सिग्नलिंग वायर है, ठीक है। येलो वाला लगाया इस बैटरी के पॉजिटिव में एंड ये वाला ब्लैक लगाया इसके नेगेटिव में। तो देखिए अभी रीडिंग आ गया 1.6। तो हमने क्या किया, देखिए येलो वाला गया इस बैटरी के पॉजिटिव में एंड जो नेगेटिव है वो कॉमन हुआ, इस बैटरी से नेगेटिव कॉमन हुआ आपका meter का। एंड इस meter का जो पॉजिटिव है मतलब power का पॉजिटिव इस गया 9 वोल्ट बैटरी के पॉजिटिव में एंड ब्लैक गया नेगेटिव में, ठीक है। सिंपल एकदम। ये देखिए इसका रीडिंग मेजर हो रहा है अभी। नेगेटिव को बस देखिए, अगर आप बस येलो वाला वायर लगाएंगे ना तब भी ये रीडिंग शो करेगा, मगर अप्रोप्रिएट नहीं, ठीक है। आप अगर नेगेटिव को कॉमन करके कनेक्ट कर देंगे इस meter के साथ तो अप्रोप्रिएट लाइक 1.56 या 1.6 वोल्ट होता है इस बैटरी का, तो वो एकदम अप्रोप्रिएट है meter दिखाएगा, ओके। लाइक आप इसको power देने के लिए ये वाला जो लिथियम आयन का बैटरी होता है वो भी यूज़ कर सकते हो। लाइक इधर पे देखिए 2600 एम एच का मैं अगर यूज़ करूँगा तो वो भी आप, आप लोग एकदम आराम से कर सकते हो। उसमें आपको बैकअप भी बहुत ज़्यादा मिल जाएगा। लाइक ये तो नॉन रिचार्जेबल बैटरी होता है, लाइक ज़्यादा टाइम नहीं चलेगा, मगर इसमें आपको रिचार्जेबल भी मिलेगा एंड लॉन्ग टाइम पे भी ये सस्टेन करेगा, ठीक है। एंड दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, ये meter दोस्तों शॉर्ट सर्किट ना ज़्यादा झेल नहीं सकता, तो ऑलवेज इसको मतलब शॉर्ट कभी मत कीजिएगा तो दिक्कत आ सकता है। एंड इसको मतलब इनपुट वोल्टेज कभी भी थर्टी वोल्ट से ज़्यादा ना हो। मैंने एक बार इस meter को गलत से फोर्टी वोल्ट पे डायरेक्ट डाल दिया था तो आ, मेरा एक meter उससे जल गया था अंदर का सर्किट, और एक बार जल जाता है ना तो कुछ किया नहीं जा सकता, जस्ट फेंक देना होता है इसको, ठीक है। तो याद रखिएगा थर्टी वोल्ट के अगर कम होगा तब देन ओनली इस meter को एक साथ में रीडिंग दीजिएगा, मतलब power दीजिएगा, नहीं तो अलग से power सप्लाई के नाइन वोल्ट बैटरी या फिर एक ऐसा लिथियम आयन बैटरी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एंड दोस्तों कनेक्शन का तो बाकी मैंने बोल दिया। एंड देखिए मैं ऐसा एक बनाया था, ये भी सेम है आपका, इसका बस इनपुट में मैंने ऐसे एक पोर्ट डाल दिया था एंड आउटपुट में ऐसा कनेक्शन कर दिया था। अगर ऐसा ही पूरा सेटअप किया हुआ meter आपको खरीदना है तो मेरे वेबसाइट से वो आप खरीद सकते हो, उसका लिंक मैंने नीचे डिटेल्स पे दे दिया है वीडियो डिस्क्रिप्शन पे, उधर पे जाके क्लिक करेंगे तो ये पूरा सेटअप किया हुआ आपको मिल जाएगा। बस आपको इसमें कनेक्शन लगाना है, इसमें एडेप्टर लगाना है एंड इसमें कोई भी चीज़ लगाओ तो आपका पूरा रीडिंग इस पर आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो और अगर लूज पीस में चाहिए तो उसका भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डिटेल्स डाल दूंगा उसका लिंक, तो उधर पे जाकर आप इजीली उसको परचेस भी कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो बस इतना ही आज के लिए। आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आए, जैसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। बहुत जल्द मिलूंगा नया एक्साइटिंग वीडियो के साथ एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। जल्द से जल्द पच्चीस हज़ार कंप्लीट करना है, उसके बाद इस चैनल पे एक बड़ा सा करके गिव अवे भी हम लोग ऑर्गेनाइज करेंगे, ठीक है। थैंक यू दोस्तों।